उत्तराखंड की धामी सरकार ने लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा फैसला लिया है। धामी सरकार ने प्रदेश के राजकीय सहायता प्राप्त शिक्षण एवं प्राविधिक शिक्षण संस्थाओं और शहरी स्थानीय निकायों के नियमित एवं पूर्णकालिक व कार्य प्रभारित लगभग ढाई लाख कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। इसी तरह महंगाई भत्ता अब छियालीस प्रतिशत से बढ़कर पचास प्रतिशत हो गया है। सचिव वित्त दिलीप जावलकर ने बृहस्पतिवार को इस संबंध में देर शाम को आदेश भी जारी कर दिया है। बता दें कि राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद, सचिवालय संघ और अन्य कर्मचारी संगठनों ने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से चार फीसदी DA जारी करने का अनुरोध किया था। सीएम धामी ने सभी कर्मचारी संगठनों को आज ही DA का आदेश जारी करने का आश्वासन दिया था। DA का आदेश जारी होने के बाद कर्मचारी संगठनों ने मुख्यमंत्री का आभार व्यक्त किया है। बता दें कि बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता सातवां वेतनमान ले रहे राज्य कर्मचारियों के अलावा सहायता प्राप्त शिक्षण एवं प्राविधिक शिक्षण संस्थाओं और शहरी स्थानीय निकायों के नियमित व पूर्णकालिक कर्मचारियों, कार्य प्रभारित कर्मचारियों, यूजीसी वेतनमानों में कार्यरत पदधारकों को मिलेगा। DA बढ़ोतरी का भुगतान उन्हें 1 जनवरी 2024 से 29 फरवरी तक अवशेष एरियर के रूप में दिया जाएगा। 1 मार्च 2024 से महंगाई भत्ते का भुगतान नियमित रूप से वेतन के साथ किया जाएगा। अंशदायी पेंशन योजना वाले कर्मचारियों के पेंशन अंशदान व उतनी ही धनराशि सरकार के अंश के साथ नई पेंशन योजना से संबंधित खाते में जमा होगी। शेष धनराशि का नकद भुगतान होगा। महंगाई भत्ता बढ़ोतरी का लाभ राज्य के अधीन कार्यरत अखिल भारतीय सेवा के अधिकारियों को मिलेगा। बता दें कि सरकारी कोष पर बढ़े हुए महंगाई भत्ते के भुगतान से वार्षिक लगभग 500 करोड़ रुपए का व्यय भार पड़ेगा। इससे कार्मिकों के मासिक वेतन में लगभग हजार रुपए से लेकर आठ हजार रुपए तक वृद्धि होगी। यह आदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, सदस्यों व सार्वजनिक उपक्रम के कार्मिकों पर स्वतः लागू नहीं होंगे। संबंधित विभाग उनके लिए अलग से आदेश जारी करेंगे।